Dear student, hope you will be fine. हमने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल के बारे में स्टडी किया और हमने देखा कि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल किसी भी सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट को बनाने के लिए क्यों ज़रूरी है। उसमें हमें बहुत सारे फेजेस बताए गए हैं, उन फेजेस को हम इटरेट करते हैं और लास्ट में हमारे पास में हमारा एक डेवलप्ड प्रोजेक्ट आता है। स्टूडेंट्स, मैंने आपको ये बताया था कि हमारे पास में बहुत सारे मॉडल्स होते हैं एस डी एल सी के, जिसमें कि हमारा सबसे पहला मॉडल है CLASSICAL WATERFALL MODEL। देखिए, अगर हम इस मॉडल की बात करें तो ये हमारा बेसिक मॉडल है। नेक्स्ट जितने भी मॉडल्स हैं उन सबको इस मॉडल के बेसिस पे क्रिएट किया गया है, इस मॉडल को रिफाइन किया गया है, तब जाके हमें वेरियस मॉडल्स मिले हैं। फॉर एग्जांपल इटरेटिव मॉडल है, हमारे पास में स्पाइरल मॉडल है। स्टूडेंट्स, इस मॉडल की अगर हम बात करें तो इस मॉडल में सबसे पहले हमारे पास में क्या है, फिजिबिलिटी स्टडी है, उसके बाद में रिक्वायरमेंट एनालिसिस एंड स्पेसिफिकेशन आता है, उसके बाद में डिज़ाइन फेज आता है, कोडिंग एंड यूनिट टेस्टिंग आती है, इंटीग्रेशन एंड सिस्टम टेस्टिंग आती है और लास्ट में हमारे पास में मेंटेनेंस आता है। स्टूडेंट्स देखिए, वाटरफॉल, यहाँ पे आपने जैसे कि मेरे पास में स्टेयर्स हैं और अगर हम वहाँ पे वाटर को, अम, वहाँ से वाटर को फॉल करें तो वन बाई वन, एक स्टेज से दूसरी, एक स्टेप से दूसरे स्टेप, दूसरे स्टेप से तीसरे स्टेप पे वाटर आपका फ्लो होता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर जब तक हम पहला स्टेज पूरी नहीं करेंगे तब तक हम सेकंड स्टेज पे नहीं जा सकते हैं, सेकंड स्टेज से हम थर्ड स्टेज पे नहीं जा सकते हैं। तो it means यहाँ पर एक वाटरफॉल हो रहा है, इसलिए इसका नाम CLASSICAL WATERFALL MODEL पड़ा। स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये हमारा basic system development life cycle का मॉडल है। एस डी एल सी में आपका हम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट भी कह देते हैं, सिस्टम डेवलपमेंट भी कह देते हैं। ये बहुत ही सिंपल है और आइडियलिस्टिक मॉडल है। आइडियलिस्टिक इसको इसलिए कहा गया क्योंकि आप जितने भी मॉडल्स बनाएँगे, नेक्स्ट जितने भी मॉडल्स आप स्टडी करेंगे, उन सबका बेसिस इसी को रखा गया है। स्टूडेंट्स, ये मॉडल हमारा बहुत ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया, जितने भी हमारे पास में software development life cycle models हैं वो बेस्ड हैं CLASSICAL WATERFALL MODEL पर।
इस मॉडल में होता क्या है कि हमारे जितनी भी लाइफ साइकिल है उसको सेट ऑफ फेजेस में, यानी फेजेस में उसको डिवाइड किया गया है। इसमें यह कंसीडर किया जाता है कि one phase can be started after completion of the previous phase. जब तक प्रीवियस फेज कंप्लीट नहीं होगा तब तक आप नेक्स्ट स्टेज पर नहीं आ सकते हैं, नेक्स्ट फेज पे नहीं आ सकते हैं, नेक्स्ट स्टेप पे नहीं आ सकते हैं। देखिए, जैसा कि फीजिबिलिटी स्टडी जब तक आप फुलफिल नहीं करेंगे तब तक आप रिक्वायरमेंट एनालिसिस पे नहीं आएँगे, आप नेक्स्ट टाइम डिज़ाइन पे नहीं आएँगे जब तक ये फेज़ कंप्लीट नहीं होगा। इसी तरीके से कोडिंग एंड यूनिट टेस्टिंग पर, इंटीग्रेशन एंड सिस्टम टेस्टिंग पर, मेंटेनेंस पर, यानी ये सारे के सारे फेजेस एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम बात करते हैं फीजिबिलिटी स्टडी की। देखिए, जैसा कि इसके वर्ड से ही पता चल रहा है, फीजिबल मीन्स हम ऐसा कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। जो भी हम सॉफ्टवेयर डेवलप करना चाह रहे हैं उसको हम डेवलप कर पाएँगे। हमारे पास में economical condition, economical behaviour, technical, हम प्रोजेक्ट को डेवलप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ये सारी बातें आपकी यहाँ पर फीजिबिलिटी स्टडी में देखी जाती हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, the main goal of this phase is to find out whether it would be financially and technically feasible to develop the software. क्या हम फाइनेंशियली, क्या हम टेक्निकली इस सॉफ्टवेयर को डेवलप कर सकते हैं? फीजिबिलिटी जो स्टडी है वो हमें ये बताती है कि प्रॉब्लम को हम कैसे अंडरस्टैंड करें। इसमें प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड किया जाता है और इसमें वेरियस स्ट्रेटजीज डेवलप की जाती हैं किसी भी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट फेज होता है हमारा रिक्वायरमेंट एनालिसिस एंड स्पेसिफिकेशन। देखिए, रिक्वायरमेंट एनालिसिस एंड स्पेसिफिकेशन ये दोनों बातें अलग-अलग हैं। रिक्वायरमेंट एनालिसिस की अगर मैं बात करूँ तो रिक्वायरमेंट एनालिसिस में कस्टमर की एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट, कस्टमर की एग्जैक्ट क्या ज़रूरत है वो देखी जाती है और डॉक्यूमेंट को प्रॉपरली प्रिपेयर किया जाता है। इस फेज़ में हमारे पास में दो एक्टिविटीज़ होती हैं, एक तो गैदरिंग होता है और दूसरा हमारे पास में स्पेसिफिकेशन होता है। अग-, अगर हम गैदरिंग की बात करें तो कस्टमर क्या चाहता है, कस्टमर की क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, कस्टमर कौन से एंड यूज़र्स को ट्रीट करना चाहता है, ये सारी बातें यहाँ पर गैदर की जाती हैं और जितनी भी रिक्वायरमेंट गैदर होती है उसको प्रॉपरली एक डॉक्यूमेंट में क्रिएटेड किया जाता है, डॉक्यूमेंट क्रिएट किया जाता है। जितनी भी रिक्वायरमेंट्स गैदर्ड हुई उन सारी रिक्वायरमेंट को एनालाइज करने के बाद में उनको डॉक्यूमेंट किया जाता है और इस डॉक्यूमेंट को हम सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट कहते हैं। आप कह सकते हैं ये एक कस्टमर और एक कंपनी के बीच में एक एग्रीमेंट होता है। मींस कि कस्टमर ने हमें ये ये रिक्वायरमेंट बताई और हम इसको इतने टाइम में फुलफिल करके देंगे, हम इतना चार्ज करेंगे, ये हमारा बजट है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सारे के सारा डिज़ाइन जो होता है वो आपके एसआरएस डॉक्यूमेंट में मेंशन होता है, जिसका कि इम्प्लीमेंटेशन किया जाता है किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के थ्रू। डिज़ाइनिंग करने के लिए जैसा कि हमारे पास में फ्लो चार्ट्स होते हैं, हमारे पास में हम मॉड्यूल्स क्रिएशन करके भी दिखा सकते हैं, हायर लेवल्स पे हम ई आर डायग्राम बनाते हैं, एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम बनाते हैं। स्टूडेंट्स कोई पर्टिकुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हमें कह सकते हैं, आप सी प्लस प्लस में डेवलप करना चाहते हैं प्रोजेक्ट को, आप जावा में डेवलप करना चाहते हैं, आप सी में डेवलप करना चाहते हैं, ये सारी की सारी बातें डिपेंड करती हैं कि वो प्रोजेक्ट पर्टिकुलर किस तरीके का है। देखिए, अगर आपको स्टैंड अलोन एप्लीकेशन बनाना है तो आप सी यूज़ कर लीजिए, सी प्लस प्लस यूज़ कर लीजिए। आपको वेब एप्लीकेशन बनाना है तो वहाँ पे आपको जावा या डॉट नेट का यूज़ करना होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट फेज होता है वो होता है हमारा coding and unit testing. Students, अगर मैं कोडिंग की बात करूं तो कोडिंग में जो भी हमने डिज़ाइन क्रिएट की फ्लो चार्ट्स के थ्रू, हमने डिज़ाइन क्रिएट की मॉड्यूल मॉड्यूल्स के थ्रू, हमने डिज़ाइन क्रिएट की ई आर डायग्राम्स के थ्रू, उन सबको ट्रांसलेट किया जाता है सोर्स कोड में। सोर्स कोड किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की हेल्प से, जो भी आप कोड लिखेंगे उस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए वो आपका क्या कहलाएगा, सोर्स कोड कहलाएगा। इसके बाद में यूनिट टेस्टिंग परफॉर्म की जाती है। देखिए, यूनिट टेस्टिंग बेसिकली क्या है, ये डेवलपर ही इसको चेक करता है कि जो भी मॉड्यूल हमने बनाया है किसी पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करने के लिए, जैसे यूज़र रजिस्ट्रेशन करता है, रजिस्ट्रेशन में अपना नेम है, फादर्स नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, ईमेल आईडी है, तो ये प्रॉपरली डेटाबेस में सेव हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, ये एक टास्क है, इसको किसी मॉड्यूल से रिप्रेजेंट किया जाएगा, नहीं हो रही हैं, ये एक टास्क है, इसको किसी मॉड्यूल से रिप्रेजेंट किया जाएगा, किसी फंक्शन से रिप्रेजेंट किया जाएगा। मॉड्यूल, फंक्शंस, ये दोनों बातें एक हैं। ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, यही क्या होता है, हमारी यूनिट टेस्टिंग होती है। स्टूडेंट्स, इसके बाद में इंटीग्रेशन एंड सिस्टम टेस्टिंग आती है। देखिए, अगर हम इंटीग्रेशन की बात करें, integration of different modules are undertaken soon after they have been coded and unit tested. देखिए, किसी भी प्रोजेक्ट में बहुत सारे डेवलपर्स और बहुत सारे प्रोग्रामर्स को इंक्लूड किया जाता है। सभी डेवलपर्स या प्रोग्रामर्स कुछ ना कुछ मॉड्यूल्स क्रिएट कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल, साइन इन करने का जो मॉड्यूल है, के बाद में इंटीग्रेशन टेस्टिंग होती है। इंटीग्रेशन टेस्टिंग में ये देखा जाता है कि जो भी हमने वेरियस मॉड्यूल्स बनाए वो इंक्रीमेंटली नंबर ऑफ स्टेप्स को परफॉर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जैसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होता है, रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आपके पास में लॉगिन आईडी पासवर्ड आता है, उस लॉगिन आईडी पासवर्ड हेल्प से आप किसी भी जो भी पर्टिकुलर साइट है उसमें आप एंटर करते हैं। फॉर एग्जांपल, मेरे पास जीमेल एप्लीकेशन है, आपने साइन इन किया, इसके बाद में आप मेल को कंपोज कर सकते हैं, मेल को डिलीट कर सकते हैं, मेल को सेंड कर सकते हैं। ये प्रॉपरली स्टेप्स वर्किंग आउट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कि जो फर्स्ट स्टेप आपको परफॉर्म करना है वो फर्स्ट टाइम पर ही परफॉर्म हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सब कुछ इंटीग्रेशन टेस्टिंग में। सेट ऑफ कस्टमर्स, देखिए फॉर एग्जांपल मैं जिस भी यूज़र को टारगेट करना चाह रहा हूँ उन कुछ कस्टमर्स को ये सॉफ्टवेयर प्रोवाइड किया जाएगा। बीटा टेस्टिंग होगी कि प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। इसके बाद में जो भी चेंजेस।
स्टेप आता है हमारा मेंटेनेंस। देखिए सॉफ्टवेयर हमारा डिलीवर्ड हो गया, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया, सॉफ्टवेयर को एक्सेप्ट कर लिया गया। इसके बाद में मेंटेनेंस हमारा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसमें तीन तरीके के मेंटेनेंस होते हैं। एक हमारे पास में करेक्टिव मेंटेनेंस होता है। करेक्टिव मेंटेनेंस में जो भी एरर्स आती हैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट फेज में उनको दूर किया जाता है। परफेक्टिव मेंटेनेंस होता है, इसमें सिस्टम की फंक्शनैलिटी को इंक्रीज किया जाता है। कस्टमर अगर वही सॉफ्टवेयर विंडोज़ सेवन पे वर्क करेगा नहीं करेगा, वही सॉफ्टवेयर आपका एंड्रॉयड पे वर्क करेगा नहीं करेगा, ये सारी बातें यहाँ पर देखी जाती हैं। Hope you have understood this lecture. Thank you very much.